हे गाइस, अगर आपने अभी तक Liptint यूज़ नहीं किया है तो चलिए आज हम आपको यूज़ करना बताएंगे और इसको हम घर पर ही बनाएंगे। तो आजकल Liptint जो लिप स्टेन है बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग है और सभी लोग चाहते हैं कि उनके पास बहुत सारा makeup का सामान हो, कोई भी सामान ऐसा ना हो जो रह जाए। तो जितना भी makeup प्रोडक्ट आते हैं सारे ही हों। तो Liptint एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि काफ़ी महंगा भी आ रहा है, ये आपको तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये तक में मिल रहा है। तो अगर बहुत ज़्यादा बड़ी कंपनी है तो उसका प्रोडक्ट काफ़ी महंगा भी मिलता है, लेकिन हम इसे बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट पर बनाएंगे, मतलब बिल्कुल भी एक रुपया भी हम खर्च नहीं करने वाले हैं। और इसका मज़ा आपको उतना ही आएगा, उतना ही आपको ये ओरिजिनल लगेगा जैसे कि आप मार्केट से ले रहे हैं। अगर आपको यकीन ना आए तो आप मार्केट से ख़रीद कर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक नेल पेंट की बॉटल को साफ़ कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से आप नेल पेंट रिमूवर से दो तीन बार इसको क्लियर कर लीजिए। उसके बाद में आप शैम्पू से इसको साफ़ कर लीजिए। अब इसका ब्रश है तो हमें ब्रश यूज़ नहीं करना है, वरना हमें लगेगा कि हमने नेल पेंट ही लगाया है। तो एक आप बर्ड ले लीजिए, उसको ब्रश के साइज़ में कट कर लीजिए और उसके बाद में इसको हम इस पर फिक्स करेंगे, क्योंकि इसका ब्रश थोड़ा सा हमारा स्पॉन्जी होना चाहिए। ब्रश इसका हमारा वैसा नहीं होना चाहिए जैसे कि उसमें हेयर्स हों, तो इस तरह का होना चाहिए। तो अब आप इसमें इसको ऐसे फिट कर लीजिए। इसको कैसे फिट करना है, अब ये ऐसे तो काम करेगा नहीं, तो आप ग्लू गन ले लीजिए। अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है तो आप फेविकॉल या कोई भी चीज़ ले सकते हैं जिससे ये चिपक जाए। इसको थोड़ा सा पीछे से ऐसा कर लीजिए जिससे कि जो स्टिक है वो अंदर फिक्स हो जाएगी ईजिली। अब किसी भी ग्लू से आप इसको चिपका सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ग्लू गन से इसको अच्छी तरह से फिक्स कर देती हूँ। तो ये फिक्स हो जाएगा, उसके बाद में अपनी जगह से नहीं हिलेगा और हमारा ये ब्रश फटाफट से तैयार हो गया है। चलिए अब आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। तो अब हमें लेना है रोज़ वाटर। आप अपना diy रोज़ वाटर भी ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो डिस्टिल वाटर भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है रोज़ वाटर। तो आप कंटेनर के अकॉर्डिंग इसमें रोज़ वाटर डाल दीजिए। इसमें अब आप तीन चार ड्रॉप ग्लिसरीन की डाल दीजिए, जिससे कि आपके जो लिप्स हैं वो हार्श नहीं होंगे और बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। उसके बाद में हमने डाला है इसमें फूड कलर। तो आप orange colour, red colour, maroon colour, जो भी आपका फेवरेट कलर हो वो वाला कलर आप इसमें ऐड कर लीजिए। अब इसका कैप लगा लीजिए, थोड़ा सा इसको मिक्सअप कर लीजिए और उसके बाद में ये रेडी हो जाएगा। तो आप मार्केट से लेंगे तो काफ़ी महंगा पड़ रहा है, लेकिन अगर आप इसको घर पर बनाएंगे तो बहुत ही इजी बन भी जाता है और बहुत सस्ता भी पड़ता है और रिज़ल्ट आपको बिल्कुल बेस्ट मिलेगा, क्योंकि जैसा रिज़ल्ट आपको चाहिए इसका वैसा ही आपको रिज़ल्ट मिलेगा। ये देखिए, जब मैंने इसको अप्लाई किया तो इसको लगाने के बाद बहुत ही नेचुरल फीलिंग आई। अगर आपको बहुत लाइट शेड चाहिए तो आप बहुत कम यूज़ कीजिए और अगर आपको थोड़ा डार्क चाहिए तो ज़्यादा सा यूज़ कीजिए। और इसको पूरी तरह से फैलाना है, उसके बाद में आप इसको देखेंगे। तो ये आप लिप्स पर, चीक्स पर, नोज़ पर, चिन पर यूज़ कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें।